नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं Dr Sonveer Singh, राजकीय पॉलिटेक्निक जानसठ मुजफ्फरनगर से चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन विषय के अंतर्गत लास्ट सेशन में हमने ऑप्टिकल फाइबर में प्रयोग होने वाले कपलर्स का अध्ययन किया था। आज के सेशन में हम some type of losses occur into the optical fibre cables and types of cables का अध्ययन करेंगे कि हमें कौन-कौन से लॉसेस ऑप्टिकल फाइबर केबल के अंदर होते हैं। हम बहुत ब्रीफ में इसका अध्ययन करेंगे क्योंकि losses in optical fibre cable already हम स्टडी कर चुके हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम बहुत ब्रीफ में लॉसेस को डिस्कस करेंगे। देन हम different type of cables, optical fibre cables किस तरह की होती हैं, कैसे हम उन्हें यूज करते हैं, कहाँ कहाँ यूज कर सकते हैं, वो सारा हम आज के सेशन में अध्ययन करेंगे। तो अगर हम लॉसेस की बात करें तो लॉसेस हमारे पास जनरली दो टाइप के होते हैं। Losses are divided two type, one is intrinsic loss, intrinsic loss और दूसरा है extrinsic loss. That is second one is extrinsic loss. जैसा कि नाम से हमें पता लग रहा है, Intrinsic लॉस वो लॉस वो लॉस होता है जो ऑप्टिकल फाइबर के अंदर ही होता है। मींस एक तरह से हम कह सकते हैं it's a manufacturing fault, it's a manufacturing process fault, manufacturing process fault बोलते हैं हम इसे। ये जो एक्सट्रिंसिक लॉस है जनरली ये आपका फाइबर जॉइंट की वजह से आता है। फाइबर मतलब बाहरी कारणों से, फाइबर जॉइंटिंग फॉल्ट। तो दो तरह के लॉस हो गए, Intrinsic लॉस और एक्सट्रिंसिक लॉस। Intrinsic लॉस वो लॉस होता है जो ऑप्टिकल फाइबर केबल के अंदर ही होता है, जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, जो मैन्युफैक्चरिंग जिस तरह से हमने केबल को मैन्युफैक्चर किया उसकी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के कारण वो लॉस होता है। फाइन, देन तो इसमें सबसे पहले अगर हम Intrinsic लॉस देखते हैं तो Intrinsic लॉस में सबसे पहले जो लॉस आता है that is called concentricity error. Concentricity, concentricity error, यानी ये जो लॉस है वो फाइबर के जोड़ने पर, यानी कि फाइबर जब हम ज्वाइंट करते हैं तो उसमें अंदर जो उसका फाइबर के अंदर ही जो उसकी एक्सिस होती है, यानी कि आपकी जो, जब आपकी ऑप्टिकल फाइबर केबल की एक्सिस और कोर की एक्सिस, यानी जो क्लैडिंग है, क्लैडिंग और कोर की एक्सिस जब दोनों एक दूसरे के आ, समान नहीं आ पाती हैं, ठीक है, एक नहीं हो पाती हैं, ठीक है, यानी कि आपकी फाइबर की एक्सिस, यानी ओवरऑल फाइबर, सपोज आपकी आ, ये ओवरऑल फाइबर है, ठीक है, इस ओवरऑल फाइबर का कोई भी सपोज ये हमारा इसका एक्सिस है, और इसके अलावा अगर हम एक्स, उसकी बात करें एक्सिस की, कोर, कोर की फाइबर की, तो उसका जॉइंट कहीं एक्सिस जो है यहाँ कहीं है इसके बीच में, तो दोनों का जो सेंटर है वो एक नहीं हो पाता है, ठीक है, जिसकी वजह से कॉन्सेंट्रिसिटी एरर आ जाती है। यानी कि ऑप्टिकल फाइबर की ओवरऑल जो कॉमन एक्सिस है, पूरी ऑप्टिकल फाइबर का जो सेंटर है और एक कोर का जो सेंटर एक्सिस है, ये दोनों क्या है, एक नहीं हो पाती हैं। उस कंडीशन में कौन सा लॉस होता है आपका, कॉन्सेंट्रिसिटी लॉस, ठीक है। सेकंड जो लॉस आता है इसमें एक्सटर्नल इंटरनल लॉस में, that is called core shape. Core की जो शेप है उसकी वजह से होता है। कोर की शेप में हम ये मानते हैं कि कोर का जो आकार है वो सर्कुलर होता है, बट एग्जैक्टली ये सर्कुलर ना हो के ये कुछ इलिप्टिकल होता है। It's a, it's a elliptical shape, it has it has it has elliptical shape. यानी कि हम जो बात करते हैं कोर की, हम मान के तो ये चलते हैं कि कोर जो है वो सर्कुलर होता है, लेकिन वो सर्कुलर पूरी तरह से ना होके वो क्या है, कुछ इलिप्टिकल होता है। तो जब हम दो फाइबर को ज्वाइंट करते हैं तो सपोज हमारे पास एक फाइबर है, ठीक है, इस फाइबर में जब हम दो फाइबर को, इसका जो सेंटर है एक्सिस इस तरह से है, अगर ये इलिप्टिकल कुछ इसमें करेंगे तो ये पूरी तरह से क्या होगा, ये ज्वाइंट नहीं हो पाएगा। तो इलिप्टिकल होता है तो क्या है, उसमें जो एरिया है वो पूरी तरह से कवर नहीं हो पाता। जब एक फाइबर को जो दूसरी फाइबर के ऊपर लगाते हैं तो दोनों का इलिप्टिकल होने की वजह से, क्योंकि बाहरी साइड से हम उसको ज्वाइन करते हैं, तो हम इलिप्टिकल होने की वजह, अगर सर्कुलर है तो फिर आप ज्वाइन करेंगे तो आप कैसे भी करें आप उसको, तो वो उसका एरिया मैच हो जाएगा, लेकिन इलिप्टिकल केस में वो मैच नहीं हो पाता। सपोज आपकी एक कोर है जिसका इलिप्टिकल एक्स इस तरह से है और दूसरी कोर अगर आपसे थोड़ी सी भी कहीं मूव हो गई और उसका एरिया ये हुआ तो इसने पूरा एरिया कवर नहीं किया, तो जो एरिया ये कवर नहीं करेगी उस एरिया से लाइट क्या होगा, लाइट सिग्नल बाहर की तरफ निकल जाएगा, जिसकी वजह से कुछ लॉसेस आ जाएंगे, ठीक है, फाइबर जॉइंट पर, यानी कि पूरा उसकी मैच ना होने की वजह से उसमें से जो भी लाइट है जब एक फाइबर से दूसरे फाइबर में एंटर करती है तो कुछ एरिया कवर ना होने की वजह से वहां लाइट जो है वो लॉस हो जाता है, ठीक है। दूसरा होता है कोर डायामीटर। तीसरा जो लॉस होता है कोर, कोर के डायमीटर का, जब हम दो कोर, जब दो ऑप्टिकल फाइबर को हम ज्वाइंट करते हैं तो अगर उसका जो डायमीटर है वो सेम नहीं होता। सपोज मेरे पास एक ऑप्टिकल फाइबर है जिसका कोर का डायमीटर की अगर हम बात करें तो ये मेरे पास एक कोर है, फाइन। तो इसका डायमीटर हम देखें तो इसका डायमीटर अगर आप देखें तो ये इसका डायमीटर है कोर का, दिस इज दी डायमीटर, ठीक है। एक मेरे पास दूसरी कोर है, ठीक है, उस कोर का डायमीटर, जो कोर का, ये तो पूरी ऑप्टिकल फाइबर का है, अगर हम कोर के डायमीटर की बात करें तो कोर का जो डायमीटर है वो आपका ये कोर का डायमीटर है, फाइन, ये कोर का डायमीटर है, suppose it is D one. दूसरी जो हम इससे ज्वाइंट करना चाह रहे हैं ऑप्टिकल फाइबर, सपोज उसका कोर का डायमीटर इससे थोड़ा सा बड़ा है, लाइक that, ठीक है, उसमें जो कोर है उसका डायमीटर बड़ा है, तो दोनों का कोर का डायमीटर समान न होने की वजह से इसका डायमीटर ये हो गया, तो दोनों का डायमीटर में अंतर होने की वजह से इसकी वजह से भी इसमें लॉस आ जाता है, ठीक है, जिसकी जॉइंट पर जो है जो लॉस है वो बढ़ जाता है, ठीक है। सिंगल मोड फाइबर जो होती है उसमें इसका अंतर ज्यादा नहीं पड़ता, लेकिन मल्टी मोड फाइबर में इसका बहुत इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। तो ये एक लॉस होता है हमारा जो कहते हैं कोर डायमीटर की वजह से। जो फोर्थ आता है आपका, that is called cladding loss, cladding loss. तो क्लैडिंग में क्या है कि जनरली जब हम दो फाइबर को ज्वाइंट करते हैं तो हम फाइबर को जब ज्वाइंट करते हैं तो फाइबर के अंदर, उसके अंदर कोर है, क्लैडिंग है, जैकेट है, बहुत सारे लेयर्स होती हैं। लेकिन हम जब फाइबर को ज्वाइंट करते हैं तो हम केवल बाहरी साइड से ही फाइबर को ज्वाइंट देख पाते हैं। तो जब हम फाइबर को ज्वाइंट करते हैं तो अगर हम जिन दो फाइबर को ज्वाइन कर रहे हैं और उन दोनों फाइबर के अगर क्लैडिंग के डायमीटर में अगर डिफरेंस होता है, ठीक है, क्लैडिंग का जो डायमीटर है अगर वो डिफर कर जाता है तो उसकी वजह से भी आपके कोर में उसमें एक लॉस हो जाता है। सपोज ये मेरे पास एक फाइबर है, ठीक है, और दूसरी जो फाइबर है उसका डायमीटर इससे थोड़ा सा डिफरेंट है, लाइक that, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, जो कोर की एक्सिस है वो भी आपकी थोड़ी सी डिफर कर जाएगी इस तरह से, ठीक है। तो जब आप दोनों फाइबर को ज्वाइन करेंगे तो यहाँ पर जो ये फाइबर F1 है और ये फाइबर F2 है, तो दोनों फाइबर का जो क्लैडिंग का डायमीटर है वो डिफरेंट है, ठीक है। क्लैडिंग का डायमीटर डिफरेंट होने की वजह से जब हम उनको ज्वाइन करते हैं तो उसमें कोर का एक्सिस मैच नहीं कर पाता, जिसकी वजह से अलाइनमेंट की वजह से उसमें लॉसेस बढ़ जाते हैं। तो क्लैडिंग लॉस बोलते हैं हम इस तरह के लॉस को। अगला जो लॉस होता है आपका Intrinsic में, that is called refractive index profile.
Refractive index profile loss, refractive index profile loss. Refractive index profile loss पे जब हम दो फाइबर को ज्वाइंट करते हैं तो उसमें दोनों फाइबर के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स प्रोफाइल जो है उसमें अंतर होता है। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स प्रोफाइल डिफर करने की वजह से दोनों फाइबर का जो लॉस है वो बढ़ जाता है। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स प्रोफाइल लॉस क्या होता है, जब दो फाइबर, जिन दो फाइबर को हम आपस में ज्वाइन कर रहे हैं उसमें पहली जो फाइबर है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स प्रोफाइल और दूसरी फाइबर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स प्रोफाइल दोनों डिफरेंट होते हैं, तो जिसकी वजह से ज्वाइंट पर लॉस बढ़ जाता है। तो ये सारे जो लॉस हैं these are called intrinsic loss, जो कोर के अंदर होते हैं। अगले जो लॉस है that is extrinsic loss. अगला टाइप का जो लॉस है इसमें that is called extrinsic loss. Extrinsic loss जैसे कि हमने बताया कि ये बाहरी कारणों की वजह से होता है, जो एक्सटर्नल, तो एक्सट्रिंसिक लॉस में जनरली हम कहते हैं कि एक्सट्रिंसिक जो लॉस होता है वो फाइबर जॉइंट, फाइबर को जब हम जॉइंट करते हैं तो जॉइंट करने में जो हम फॉल्ट हो जाता है, यानी जॉइंट बहुत अच्छे से नहीं कर पाते, तब हमें आ, ये एक्सट्रिंसिक लॉस मिलता है। यानी ऑप्टिकल फाइबर को जब हम परफेक्टली जॉइंट नहीं कर पाते तो वहाँ जो लॉस होता है that is called extrinsic loss. Extrinsic loss में अगर हम बात करें तो हमारे पास सबसे पहला जो लॉस, लॉस होता है दैट इज कॉल्ड लॉन्गिट्यूडिनल। ये हम पहले भी थोड़ा सा डिस्कस कर चुके हैं इसे बहुत डिटेल में, लॉन्गिट्यूडिनल मिसअलाइनमेंट, ठीक है। तो ये लॉस जो है जनरली एक तो मिसअलाइनमेंट जो है एंड फेस सरफेस सेपरेशन जब हम करते हैं, दो, दो ऑप्टिकल फाइबर को जब हम ज्वाइंट करते हैं तो उसमें लॉन्गिट्यूडिनल मिसअलाइनमेंट हो जाता है, जिसकी वजह से सिग्नल पावर लॉस होता है। सिग्नल पावर लॉस कैसे होगा, जब मिसअलाइनमेंट होगा तो एक फाइबर से निकलने वाला जो लाइट है वो दूसरे फाइबर में प्रॉपर तरीके से पूर्ण रूप से नहीं पहुँच पाती है, ठीक है। यानी कि अगर हमारे पास एक फाइबर है, suppose this is a one fibre, ठीक है, और इस फाइबर से हमें कोई दूसरी फाइबर को ज्वाइंट करना है, सपोज ये कोई एक फाइबर है, दूसरा फाइबर मुझे इससे ज्वाइंट करना है, तो दोनों फाइबर के बीच में कुछ गैप आ जाता है, ठीक है, ये गैप आ जाता है यहाँ पर, दिस इज द गैप, अब जब यहाँ से जो लाइट एक फाइबर से जा रही है, जब दूसरी में एंटर करती है तो बीच में गैप आने की वजह से इनके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में, अ, एक, अ, जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो चेंज हो जाता है, ठीक है। और दोनों फाइबर के बीच में कुछ गैप आने की वजह से एंड फेस जो है उनके दोनों के बीच में कुछ डिस्टेंस आ जाती है, जिसकी वजह से यहाँ जो लॉस होता है वो लॉन्गिट्यूडिनल लॉस कहलाता है, that is called longitudinal loss, ठीक है। यानी कि एक तरह से हम कहते हैं, ठीक है, यानी कि जो Extrinsic लॉस है वो हमेशा जॉइंट जब परफेक्ट नहीं हो पाता तभी होता है। तो उसमें जो पहला हमने देखा था वो हमारा था लॉन्गिट्यूडिनल। दूसरा जो लॉस होता है इसमें external loss, that is called lateral misalignment, lateral misalignment. Lateral misalignment में क्या है कि जब उसमें जैसे जो आपका लॉन्गिट्यूडिनल था उसमें तो दो जो फाइबर थे उनके बीच में कुछ गैप आ जाता था, इसमें गैप नहीं होता, लेकिन इनके एक्सिस जो है जो कि मैच करने चाहिए वो एक्सिस प्रॉपर मैच नहीं कर पाते, ठीक है। वो एक्सिस क्या है प्रॉपर मैच नहीं कर पाते, उनके बीच में कुछ एक्सिस में डिफरेंस आ जाता है। जैसे एक हमारे पास फाइबर है, this is a one fibre जिसे हम ज्वाइंट कर रहे हैं, जब ये फाइबर से हम दूसरी फाइबर को ज्वाइंट करते हैं तो दोनों के बीच में कुछ मिसअलाइनमेंट हो जाता है, this is called misalignment, ठीक है। ये हमारे पास दो फाइबर को जब हम ज्वाइंट करते हैं तो यहाँ पर ये कहलाता है लेटरल मिसअलाइनमेंट। इसमें जो इनकी एक्सिस है, जो एक्सिस है वो मैच नहीं करती है, ठीक है। दोनों की एक्सिस जो है वो, आ, सेंटर में समान आनी चाहिए, उनमें अलाइनमेंट होना चाहिए, वो अलाइनमेंट ना होने की वजह से उसमें लेटरल मिसअलाइनमेंट हो जाता है, ठीक है। तीसरा जो इसमें, आ, लॉस है that is called fibre end not cut square. Third is fibre end, fibre end not cut square. इसका मतलब क्या है कि फाइबर का हमने बताया था कि फाइबर को जब हम ज्वाइंट करते हैं, जब आपको फाइबर ज्वाइंट करना हमने बताया था स्प्लाइसिंग, ठीक है, तो स्प्लाइसिंग में हमने बताया था कि दोनों फाइबर में जो कट है वो हम स्क्वायर कट लगाते हैं, 90 डिग्री के एंगल पर स्क्वायर कट होना चाहिए। लेकिन जब आप दो फाइबर को कट करते हैं और सपोज आपने उसमें, अ, स्क्वायर कट ना होके कुछ एंगल पर टिल्ट हो गया आपका कट, सपोज मैंने एक फाइबर को कट किया यहाँ एक सिरे पर और वो कट आपका इस तरह से हो गया, और एक फाइबर है जिसका कट आपके पास एकदम परफेक्ट है 90 डिग्री पे, तो जब इन दो फाइबर को हम ज्वाइंट करते हैं तो यहाँ पर जो आपके पास जो लॉस आएगा that is called fibre end not cut square, ठीक है। फाइबर एंड जो का जो कट है वो not square cut, not square cut. तो अगर स्क्वायर कट नहीं होता तो वहां पर एक लॉस हो जाता है। तो ये भी एक आपका एक्सटर्नल लॉस है। अगला जो लॉस आता है that is called angular, angular misalignment, angular misalignment, ठीक है। ये लॉस, अ, सिंगल मोड फाइबर में सबसे ज्यादा होता है और जब हम दो फाइ-, दो ऑप्टिकल फाइबर को अलाइन करते हैं तो उसमें एक्चुअली क्या है, वो अलाइनमेंट आपका पैरेलल ना होके कुछ एंगुलर हो जाता है, कुछ एंगल पे टिल्ट हो जाता है। सपोज ये दो फाइबर मुझे ज्वाइंट करने थे और किसी वजह से फाइबर जो दूसरा वाला है वो टिल्ट हो गया इस तरह से, ये इस तरह से अगर टिल्ट हो गया तो ये जो अलाइनमेंट है, तो जो अलाइनमेंट है वो होना तो ऐसे चाहिए था स्ट्रेट इस तरह से, लेकिन ऐसे ना होके वो कुछ टिल्ट हो गया, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं एंगुलर मिसअलाइनमेंट। इनके बीच में दोनों में जो एक्चुअल था और जो एक्चुअल बना और जो होना चाहिए था, दोनों के बीच में एक, आ, एंगल आ जाता है, ठीक है। तो this is called angular misalignment, angular misalignment, ठीक है। This is angular misalignment, ये एक लॉस ही हो गया। दूसरा अगला जो लॉस है आपका that is called fibre end, fibre end irregular, irregular या रफ, यानी फाइबर जिसको हमें ज्वाइंट करना है, हमने कहा था जब स्प्लाइसिंग बताई थी कि दो फाइबर को हम स्प्लाइसिंग के माध्यम से ज्वाइंट करते हैं, तो जब स्प्लाइसिंग बताई थी तो हमने बताया था कि दोनों फाइबर में जो कट है वो 90 डिग्री कट होना चाहिए, लेकिन वो 90 डिग्री ना होके अगर वो रफ कट है, यानी बहुत शार्प कट आपने अगर नहीं लगाया है दोनों के बीच में, तो भी जो फाइबर है वो जब ज्वाइन होगी तो उसमें भी कुछ लॉस हो जाएगा, लाइक that. ऐसे दोनों का जो एंड सरफेस है वो एंड सरफेस काफी रफ सरफेस है, ठीक है। तो ये रफ सरफेस, रफ एंड, अगर रफ एंड है तो भी वहां पर जो, आ, जो जॉइंट आएगा वो जॉइंट परफेक्ट नहीं होगा और जिसकी वजह से एक लॉस मिलेगा। So these are the some, uh, basic, uh, type of different type of, uh, uh, losses जो हमें किसी भी ऑप्टिकल फाइबर में मिलते हैं। तो दो तरीके से लॉस हो सकते हैं किसी भी ऑप्टिकल, ऑप्टिकल फाइबर में। एक तो उस ऑप्टिकल फाइबर को मैन्युफैक्चरिंग लॉस हो सकता है, उसे बनाने में, आ, उसे बनाने में जो हमने, अ, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में जो फॉल्ट हुआ है उसकी वजह से लॉस होता है, वो Intrinsic लॉस कह-, Intrinsic लॉस कहलाते हैं। और दूसरा लॉस होता है एक्सट्रिंसिक लॉस, जो बनाने, बनने के बाद जब हम दो फाइबर को ज्वाइंट करते हैं तो वो ज्वाइंट परफेक्ट नहीं हो पाता, जिसकी वजह से भी एक लॉस हो जाता है, उसे हम बोलते हैं एक्सट्रिंसिक लॉस, जिसे बोलते हैं हम extrinsic loss. Is it clear?
That is called extrinsic loss. Fine. तो, अम, ये हो गया हमारे पास Intrinsic लॉस। अगला जो है हमारे पास, अब हम आते हैं, अ, रीजन एंड टाइप के। जब हमें लॉस पता लगे ऑप्टिकल फाइबर केबल में, अब हमें ये देखना है कि ऑप्टिकल फाइबर केबल हम किस तरह से हमें उनको यूज करना है। तो रीजन एंड टाइप्स केबल का, किस तरह, रीजन का मतलब किस क्षेत्र में, अ, केबल को यूज कर सकते हैं। That means अब हमें देखना है region and types of cables. तो regions and type of cable की बात करें तो जनरली केबल को हम जो यूज करते हैं तो तीन तरह से हम केबल को जनरली यूज करते हैं। एक तो आप अंडरग्राउंड केबल यूज करेंगे, अंडरग्राउंड, अंडरग्राउंड। दूसरा होता है अंडर सी, अंडर सी, और तीसरा जो है होता है that is overhead, overhead. ये तीन तरह से हम ऑप्टिकल फाइबर केबल को हम यूज करते हैं। तो ऑप्टिकल फाइबर केबल को जनरली जब हम बनाते हैं, डिजाइन करते हैं, तो हमें उसे कहाँ यूज करना है, किस तरह के वातावरण में हमें उसका प्रयोग करना है, उसके अकॉर्डिंग हम अ, जो ऑप्टिकल फाइबर केबल है उसको लेट डाउन करते हैं, यानी उसको बिछाते हैं, ठीक है, अकॉर्डिंग टू दी, अ, अ, वातावरण, किस तरह के वातावरण में आप उसे यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो एक तरह से फाइबर के, केबल की जो हम बात कर रहे हैं, अगर ऑप्टिकल फाइबर, अभी तक हम ऑप्टिकल फाइबर नाम सुनते चले आ रहे हैं, अभी तक हमने जितना भी आपको पढ़ाया ऑप्टिकल फाइबर का नाम लिया था, लेकिन अब मैं कह रहा हूँ optical fibre cable. That means पहले हम कहते थे ऑप्टिकल फाइबर, ठीक है, जिसमें हमने कोर की और क्लैडिंग की बात करी थी, लेकिन अब हम बात कर रहे हैं ऑप्टिकल फाइबर केबल। तो ऑप्टिकल फाइबर के अंदर जिसमें कोर और क्लैडिंग है, अगर हम एक जैकेट और ऐड कर दें, जैकेट का मतलब एक ऐसी लेयर जो इसको स्ट्रेंथनिंग प्रोवाइड कराए, उसे मजबूती प्रदान करे, उसे हम जैकेट बोलते हैं। तो उन दोनों को मिलाकर जो केबल बनता है उसे हम बोलते हैं ऑप्टिकल फाइबर केबल, ठीक है। तो ऑप्टिकल फाइबर केबल जो है वो फाइबरों की कितनी हम उसमें ऑप्टिकल फाइबर डाल रहे हैं, फाइबरों की संख्या कितनी है और किस जगह पर डालनी है, किस तरह के वातावरण में हमें उसे यूज करना है, उसके अकॉर्डिंग हम इसको, आ, डिवाइड करते हैं अकॉर्डिंग टू दी, आ, यूज, कि वो अंडरग्राउंड केबल होगा, अंडर सी केबल होगा या वो ओवरहेड होगा। तो अकॉर्डिंग टू द यूज कि कितने हम ऑप्टिकल फाइबर उसमें यूज कर रहे हैं, तो ऑप्टिकल फाइबर की कुछ संख्या और जैकेट, इन दोनों को मिला के जो एक Structure बनता है उसे हम बोलते हैं optical fibre cable. So this is called Optical fibre cable, optical fibre cable, that is called optical fibre cable. Clear है? सो, अब हम देखते हैं कि हमारे पास कौन-कौन से ऑप्टिकल फाइबर होते हैं। तो सबसे पहला जो आता है that is called underground cable, that is called underground cable. First is underground cable, ठीक है, अंडरग्राउंड केबल। तो अंडरग्राउंड केबल जनरली अगर हम इसकी बात करें तो इसकी जो, अ, विड्थ होती है, जिसका डाया होता है या मोटाई जिसे कहें, वो लगभग 4 इंच का ही होता है, 4 इंच और लगभग 10 सेंटीमीटर मोटी ये केबल होती है, ठीक है। और जब जिस इस केबल को जब हम जमीन के अंदर डालते बिछाते हैं तो इसके अंदर एक कंडुइट, अ, एक होती है, एक कंडुइट के अंदर इसको हमें डालते हैं, यानी, अ, C O N D U I T. आपने केबल कभी बिछती हुई देखी हो तो देखा होगा केबल के लिए, अ, केबल के लिए एक खोखला कवर होता है जिसे कंडुइट बोलते हैं, ठीक है। एक खोखला कवर होता है जिसके अंदर केबल डाली जाती है। ये बेसिकली जो, अ, कंडुइट है, मानी एक तरह से वो उसको सुरक्षा प्रदान करती है मिट्टी से, जो और जो टेंशन जो उसके ऊपर जो मिट्टी डाली जाती है उससे वो टेंशन प्रोवाइड करती है, एक तरह से उस पर जो तनाव आता है उस तनाव को रोकती है, ठीक है। तो कंडुइट के भीतर डालते हैं हम इसको, ये कंडुइट है, इसके अंदर कहीं आप केबल यूज करेंगे, इसके अंदर कहीं पर हम केबल डालेंगे। जो ऑप्टिकल फाइबर केबल है वो आपकी इस कंडुइट के अंदर कहीं पर होगी, लाइक that, ठीक है। इसके अंदर आप ऑप्टिकल फाइबर केबल डालेंगे। तो this is the, uh, optical fibre, optical fibre cable और this is conduit. तो हम एक कंडुइट यानी एक खोखले कवर के अंदर हम इसको बिछाते हैं, जिससे क्या है कि ये, अ, जब जमीन के अंदर हम इसे डालते हैं तो वहाँ पर उसको ये मजबूती प्रदान करती है। और जो भी इस पर पुलिंग टेंशन आना है, क्योंकि जब जमीन के अंदर डालते हैं तो इस पर पुलिंग टेंशन बहुत ज्यादा आता है, तो उस पुलिंग टेंशन से बचाव के लिए हम इस पे इसे कंडुइट के अंदर डालते हैं, जिससे कि ये ऑप्टिकल फाइबर को रगड़ से भी बचाता है। जब इसको, अ, इस पर पुलिंग एक्शन लगाते हैं, पुलिंग टेंशन लगाते हैं, तो उसमें रगड़ ना लगे, इसीलिए जब इसे कंडुइट के अंदर डालते हैं तो ये उसको, आ, उसको जो है स-, अ, मतलब एक तरह से टेंशन से बचाती है। इसके अलावा इसमें हम कुछ लुब्रिकेंट भी यूज कर लेते हैं, क्योंकि जब इस केबल को इस कंडुइट के अंदर डाला जाता है <clears throat> तो लुब्रिकेंट डालने की वजह से इस केबल पर रगड़ नहीं लगता। रगड़ से बचाने के लिए जब इसे कंडुइट में डालेंगे और इस पर जब इसे खींचते हैं हम, आ, टेंशन, आ, पुलिंग टेंशन लगाएँगे, इस पे तनाव लगाएँगे, तो उसकी वजह से इसमें जो रगड़ कर आने का जो चांस रहता है वो, अ, अ, लुब्रिकेंट लगाने की वजह से वो नहीं आता। तो ये हमारी होती है अंडरग्राउंड केबल। दूसरी जो केबल आती है आपकी अंडरग्राउंड केबल में, that is direct, that is called direct ब्यूरीड केबल, यानी एक तो हो गई आपकी <coughs> underground cable. Underground cable में ये होती है डायरेक्ट ब्यूरीड केबल। तो ये इसमें अंतर ये है कि विदाउट कंड्यूट हम इसे लगाते हैं, this is, uh, laid down without conduit, यानी इसमें हम एक खोखला कवर नहीं यूज करते। जनरली इसको हम रेतीली भूमि पर यूज करते हैं, यानी कि जो आपकी रेतीली भूमि है, सैंड, जो लैंड विद सैंड है, उसमें हम यूज करते हैं, on land with sand, sand या रेत, यानी आप कह सकते हैं रेतीली भूमि, ठीक है। अगर रेतीली भूमि है, सपोज आपको राजस्थान में अगर हमें, अ, केबल बिछाना है तो हम वहाँ पर डायरेक्ट बरीड केबल को ही प्रीफरेंस देते हैं, वहाँ पर हमें कंड्यूट की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि हमें वहाँ पर जो केबल है उसे बाहरी जो दबाव है, धूल है, मिट्टी है, ठीक है, उससे रगड़ खाने की जो क्षमता है केवल उसके लिए हमें उसे तैयार करा करना पड़ता है। लेकिन इसमें जो इंपोर्टेंट चीज है, इस केबल को में हम जो है अंदर, अ, जो आपकी जैकेट है, जैकेट के अंदर आर्मरिंग की जाती है। इसमें आर्मरिंग, आर्मरिंग का मतलब है कि अगर कोई हमारे पास, आ, केबल है, उस केबल के ऊपरी सिरे पे आप देखेंगे कि उसमें हम, आ, स्टील के वायर से उसमें एक जाली सी, जाली नुमा स्टील का वायर लगा देते हैं, ठीक है, और उसके ऊपर फिर कवर लगे रहते हैं जैकेट। तो ये जो स्टील की जो परत होती है, इसमें धातु की एक परत होती है, धातु की एक पट्टी लगी रहती है, उसको हम आर्मरिंग बोलते हैं। अगर आपने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के अंदर देखा हो तो आर्म्ड केबल बोलते हैं उसे। उसमें केबल में क्या है कि उस केबल में आपकी जो बाहरी जो जैकेट होती है, जो बाहरी जो जैकेट होता है, उसके अंदर एक, आ, धातु की पट्टी, पट्टियाँ लगा देते हैं, या उसे कहें धातु की पट्टी से बनी हुई एक नेट जाली नुमा बना देते हैं, जिससे उसमें एक मजबूती आ जाती है, ठीक है। तो उस तरह की केबल होती है। तो एक आर्म्ड केबल बनाते हैं हम, ठीक है, <coughs> जो सीधे जमीन के अंदर उसे कंड्यूट, उसमें खोखला जो कवर है वो लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है, डायरेक्ट हम उसके अंदर डाल देते हैं। तीसरी जो केबल होती है उसमें थर्ड टाइप की, that is called overhead, overhead cable. तो ओवरहेड केबल जनरली आपने देखा होगा कि जनरली हम उस ओवरहेड केबल को एक पोल से दूसरे पोल के बीच में लगाते हैं। यहाँ पर कोई आपका पोल है, इस पोल पे हमें केबल डालनी है, तो एक पोल से दूसरे पोल के बीच में जो केबलिंग डालती है, जैसे बिजली के खंभे पे तार आपने बंधे हुए देखेंगे, उस पे जो केबल डालते हैं वो केबल आपकी ऑप्टिकल फाइबर, इस तरह से केबल बिछी होंगी इसमें, ठीक है। तो ये एक पोल से दूसरे पोल पर जो केबल डाली जाएगी पोल वन पोल टू, दो पोल के बीच में अगर हमें केबल बिछानी है तो हम पोल पर ऊपर की साइड में ओवरहेड बोलते हैं इसे, उसके बीच में हम केबल को बाँध देते हैं, ठीक है। तो लेकिन इस केबल को हम इस तरीके से बनाते हैं कि इसमें जो तनाव आएगा खींचने के बाद, दोनों को टाइट करके बांधा जाता है, तो उसमें जो टेंसाइल स्ट्रेंथ है वो अच्छी होनी चाहिए। That means it has good tensile strength, it has good tensile strength, ठीक है। तो इस केबल को हमें इस तरीके से बनाते हैं कि इसमें अगर खिंचाव आता है तो ये अच्छे से उसे सहन कर सके। इसके अलावा इसमें, इस केबल में मेटल पट्टी भी लपेटी जाती है इसमें, यानी कि इसमें भी आर्मरिंग यूज कर सकते हैं, आर्मरिंग मेटल की पट्टी, ठीक है। या इसके साथ में हम एक स्टील का मैसेंजर, मैसेंजर या इसे बहुत से लोग सपोर्टिंग वायर भी बोल देते हैं। अगर आपने गांवों में आजकल आ, जो केबल की लाइन देखी हो, ओवरहेड केबल पड़ रही है आजकल इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई के लिए, तो उनमें देखा होगा कि एक स्टील का वायर होता है बहुत मजबूत सा, और उस पर आपकी जो केबल है वो लपेटी रहती है इस तरह से, उस पर केबल जो है वो लपेट देते हैं हम, ठीक है, केबल उसमें लपेटी रहती है। तो वो क्या है, वो वायर उस केबल को मजबूती प्रदान करता है, ठीक है। तो ओवरहेड में हम तीन तरह से कर सकते हैं। एक तो गुड टेंसाइल स्ट्रेंथ होना चाहिए, केबल इतनी मजबूत हो। उसके अलावा केबल में हम धातु की पट्टी आर्मरिंग कर सकते हैं, आर्मरिंग से भी उसमें मजबूती आ जाती है। अगर आर्मरिंग आर्मड वाली केबल आप यूज नहीं कर रहे तो स्टील मैसेंजर या सपोर्टिंग वायर के साथ में हम एक वायर पे हम उन दोनों तीनों तार जितने भी वायर हैं उनको लपेट देते हैं और एक पोल से दूसरे पोल के बीच में हम उसे बाँध देते हैं। तो इसके द्वारा भी हम इसको आ, कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा ओवरहेड केबल। उसके बाद जो थर्ड आता है दैट इज वो कॉल्ड अंडर वाटर या अंडर सी। फोर्थ जो आता है आपका cable that is under water और अंडर सी। तो तीस फोर्थ जो होता है that is under water cable. तो इस इसमें कुछ सर्कमस्टेंसेस, कुछ परिस्थितियाँ ऐसी होती हैं जिसमें हमें ऑप्टिकल फाइबर केबल को किसी नदी से, किसी झील से या समुद्र में डालना पड़ता है। तो whenever you are laying down your cable in any lake, किसी लेक में अगर आपको बिछानी है, रिवर से होके जा रही है, मान लिया आपको कहीं केबल लेके जाना है, ऑप्टिकल फाइबर सिग्नल लेके जाना है और रास्ते में कहीं कोई लेक आ जाती है या कोई नदी आ जाती है या कोई समुद्र आ जाता है, यानी जैसे आपने देखा होगा, अभी आपने कुछ दिन पहले देखा होगा कि गवर्नमेंट ने इंडिया से और जो उनके द्वीप हैं, ठीक है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, उस तक केबल जो है वो आपकी समुद्र के अंदर डाल दी है, ठीक है। तो वहाँ से क्या है कि वहाँ पर उनको इंटरनेट की फैसिलिटीज और अच्छी मिल पाएगी। तो समुद्र में तो ऐसी परिस्थिति हमें आती है जब हमें अंडरग्राउंड केबल, केबल को सब पानी के नीचे, ठीक है, और नदी में, झीलों में या समुद्र से होकर निकालना पड़ता है, तो उसके लिए हम विशेष तरह की केबल बनाते हैं। वो केबल एक ऐसी होनी चाहिए जो मजबूत हो, ठीक है, और वो सील्ड, बहुत गुड सीलिंग हो उसकी, अच्छी तरह से सील्ड की गई हो, यानी, आ, good, uh, shield, proper sealed, properly sealed, क्योंकि पानी के अंदर से जा रही है तो हमें इसको बहुत अच्छे से सील करना पड़ेगा जिससे उसमें अंदर पानी वगैरह ना जाए, ठीक है। तो जनरली अंडर वाटर के लिए हमारी जो केबल है वो कुछ डिफरेंट तरह की होती है, ठीक है। उनकी जो, अ, अगर हम क्वालिटीज की बात करें तो उसमें सबसे पहले जो बात होती है, इसमें number of fibres, number of fibres are less, इसमें फाइबरों की संख्या कम रखी जाती है, ठीक है। इसमें लगभग सिक्स टू ट्वेंटी फाइबर हम यूज करते हैं एक केबल में, ठीक है। जो बाकी अंडरग्राउंड के अं-, अंडर सी के अलावा जो केबल होती है उसमें हम काफी सारी फाइबर्स यूज कर सकते हैं, लेकिन इसमें हमारे पास रेस्ट्रिक्शन है कि हम इसमें फाइबर की संख्या जो है हमें कम रखनी है, क्योंकि केबल पानी के भीतर जो है वो समुद्र की गहराई में हम उसे डालते हैं, ठीक है, जिस कारण इसमें केबल में बहुत ज्यादा जो प्रेशर रहता है और केबल के भीतर पानी घुसने की भी चांसेस रहते हैं, बना संभावना बनी रहती है, ठीक है। तो इसीलिए इन फ-, केबल में फाइबर के तुरंत बाद, अ, जो फाइबर है, फाइबर के तुरंत बाद जो है वो कैविटी को छोड़कर पूरे, अ, जो केबल है एक कैविटी छोड़ देते हैं, कैविटी को छोड़कर पूरे केबल में एक dense plastic, very dense plastic, very dense plastic और पॉलीमर, ठीक है, आर फिल्ड, ठीक है। यानी कि क्या करते हैं हम कि जो हमारी ऑप्टिकल फाइबर केबल है, क्योंकि हमें इसे पानी के अंदर समुद्र की गहराई में हमें डालना होता है, तो इसीलिए हमें इसे पानी से बचाने के लिए इसमें के ऑप्टिकल फाइबर के जो के तुरंत बाद एक खाली जगह होती है, उसे कैविटी, उसे थोड़ा सा छोड़कर बाकी बचे हुए पूरे पोर्शन में हम प्लास्टिक का डेंस प्लास्टिक और पॉलीमर भर देते हैं, ठीक है, जिससे पानी से इसे बचाया जा सके। और फाइबर के तुरंत बाद का जो कैविटी है, जिसे हम कैविटी बोलते हैं, खाली स्थान जो है फाइबर के तुरंत बाद खाली स्थान है, उस खाली स्थान में कैविटी को हम में जो है वो जेल भर देते हैं, जेल gel is filled. तो कैविटी जो है उस कैविटी में जेल फिल कर देते हैं, ठीक है, ठीक है, जिससे इसमें आ, और आ, जो इसे हमें पानी से, पानी जाने से रोकता है, इसमें पानी जाने से रोकता है। क्योंकि जनरली क्या है कि समुद्र के अंदर जब हम केबल डालते हैं तो समुद्र में अक्सर आपने देखा समुद्र में पानी के जहाज भी चलते हैं, पनडुब्बी हैं, मछुआरे हैं, ये सभी अपना अपना कार्य करते हैं, जिसकी वजह से जो अंडरग्राउंड में केबल पड़ी हुई है उसके कटने का, उसके नुकसान पहुँचने का खतरा बना रहता है, ठीक है। इसीलिए इसलिए कम गहरा पानी यानी शैलो वाटर और अधिक गहरा पानी डीप को जो है हम डालते हैं। आ, तो यानी कि, यानी कि पानी भी जो है वो दो पार्ट में डिवाइड कर रखा है। वाटर को अगर हम बात करें वाटर, तो इसमें दो तरह से हमने इसे कह रखा है। एक तो हमने कह रखा शैलो वाटर, शैलो वाटर जिसे हम बोलते हैं उथला पानी, या दूसरा कह सकते हैं कम गहरा पानी, कम गहरा पानी। दूसरा जो होता है that is called deep water. दूसरा जो होता है डीप वाटर। जब हम केबल को लेट डाउन कर रहे हैं, बिछा रहे हैं, तो हमें यह भी देखना है कि हम उसे कम गहरे पानी में बिछा रहे हैं या अधिक गहरे पानी में, अधिक गहरा पानी। ये दो कैटेगरी में केबल को डाल डिजाइन किया गया है। तो अगर हम किसी केबल को ग्रेटर देन 1000 मीटर, अगर 1000 मीटर की गहराई से ज्यादा डाल रहे हैं तो वो डीप वाटर की कैटेगरी में आता है। वो किसमें आता है? डीप वाटर की कैटेगरी में। It is comes into the deep water. 1000 metre से अगर गहराई में डाल रहे हैं। और शैलो वाटर में अगर शैलो वाटर है, ठीक है, यानी कम गहराई वाला वाटर है, कम गहराई, पानी कम गहरा है, तो उसमें हम क्या करते हैं, उसकी तली में, समुद्र की तली है जैसे, समुद्र की तली में खुदाई करके उसमें हम हैवी आर्म्ड OFC केबल डाल देते हैं। आर्म्ड वही जो हमने जमीन के अंदर डालते थे जिसमें मेटल की पट्टी लगी होती थी जो उसे स्ट्रेंथन प्रोवाइड करती थी। तो ये हमारा ओवरऑल जो है वो आपका एक केबल का डिफरेंट टाइप हो गया, रीजंस हो गए कहाँ कहाँ केबल को हम बिछा सकते हैं। तो रीजंस में हम पानी के अंदर, रेतीली जमीन के अंदर, अंडरग्राउंड में, ओवरहेड, ये डिफरेंट रीजन में हम यूज कर सकते हैं। डिफरेंट टाइप्स हो गए, कैसे हम केबल को जैसे जिस जगह पर जिस वातावरण में हम केबल को यूज कर रहे हैं उसी तरह से केबल को हम उसे उसी तरह से केबल को हम जनरली यूज करते हैं, ठीक है ना। जिस तरह से हम उसे जिस एरिया में बिछा रहे हैं उसी तरह से हम केबल को, उसी तरह की केबल हम उसमें यूज करेंगे। अगर हम ऑप्टिकल फाइबर केबल के क्रॉस सेक्शन की बात करें तो आजकल जो एडवांस्ड केबल आ रही हैं उसमें कई सारी लेयर्स होती हैं। जनरल हमने आपको तीन लेयर बताई थी, कोर, क्लैडिंग और जैकेट। जब हमने ऑप्टिकल फाइबर केबल को पढ़ाया था तो उसमें आपको तीन हमने केबल लेयर बताई थी, लेकिन आज की डेट में ऑप्टिकल फाइबर के अंदर आठ लेयर्स होती हैं। तो ऑप्टिकल फाइबर केबल की अगर हम बात करें तो it has eight layers.
फाइन, तो ऑप्टिकल फाइबर केबल, तो इसमें जनरली जो लेयर्स हैं वो एट लेयर्स होती हैं। जैसे पहली लेयर है, जैसे कह लेंगे polyethylene, that is called polyethylene, polyethylene. दूसरी जो लेयर है इसकी that is called mylar tape, that is called mylar tape, mylar tape. Third जो लेयर है that is called stranded steel wire, stranded steel wire, ठीक है। अगली जो लेयर है that is called aluminium water barrier, aluminium water barrier, aluminium water barrier. और देन फिफ्थ जो है आपकी that is polycarbonate, that is polycarbonate. Then sixth है आपकी layer that is called copper और एल्यूमिनियम ट्यूब, कॉपर ट्यूब और एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम ट्यूब, सिक्स्थ हो गई। सेवेंथ जो लेयर है that is called petroleum jelly. अभी हमने बताया था ना कैविटी के अंदर हम जेल भर देते हैं, तो पेट्रोलियम जेली, पेट्रोलियम जेली, ठीक है। और एट्थ जो है आपकी that is called optical fibre, जो आपकी ऑप्टिकल कोर होती है जिसमें सिग्नल प्रोपगेट करता है, ऑप्टिकल फाइबर। ये, ये हमारे पास जो है वो आठ लेयर्स होती हैं ऑप्टिकल फाइबर की। अगर हम इसको, अ, देखना चाहें डायग्राम इसका किस तरह से होगा, तो ऑप्टिकल फाइबर में सबसे पहला जो लेयर हमने बताया था पॉलीएथिलीन, सबसे बाहरी जो लेयर होती है दैट इज कॉल्ड पॉलीएथिलीन, ये बाहरी लेयर है that is called polyethylene, polyethylene, ठीक है। दूसरी जो लेयर है इसकी दैट इज माइलर टेप, ठीक है। दूसरी जो है that is called mylar tape, That is called mylar tape. Fine, ये हमारे पास अगली लेयर है, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट लेयर इसमें होती है that is stranded steel wires. तो इसमें स्ट्रैंडेड स्टील वायर्स लगे रहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से यहां पर कुछ स्टील वायर्स लगे होंगे इसमें। तो आप काफी एडवांस्ड केबल आ गई है, लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर जो हमारा है ऑप्टिकल फाइबर का वो वही तीन चीजें उसमें कोर, क्लैडिंग और जैकेट होती है। लेकिन जैसे जैसे रिक्वायरमेंट हमारी केबल की वातावरण के अकॉर्डिंग हमें उसमें स्ट्रेंथन प्रोवाइड करना है, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग वो जो के, केबल का स्ट्रक्चर है वो थोड़ा बहुत एडवांस्ड होता चला गया, ठीक है। तो इस तरह से ये इसमें यहाँ पर स्टील वायर्स होते हैं, ठीक है। और स्टील वायर्स के बाद अगला जो लेयर आता है इसमें that is for aluminium water buried, ठीक है, aluminium, this is aluminium water buried, ये आपकी फोर्थ लेयर हो गई, ठीक है। फोर्थ लेयर के बाद पॉलीकार्बोनेट की लेयर होती है, that is for polycarbonate, this is for polycarbonate. Then उसके बाद कॉपर और एल्युमिनियम ट्यूब लगी रहती हैं, कॉपर और एल्युमिनियम ट्यूब, तो दिस इज फॉर कॉपर और एल्युमिनियम ट्यूब, फाइन। और कॉपर और एल्युमिनियम ट्यूब के बाद फिर petroleum jelly, next is a petroleum jelly, और इसके बाद आपकी ऑप्टिकल फाइबर, जिसमें कि सिग्नल आपका प्रोपगेट करता है, उसके बाद वो ऑप्टिकल फाइबर लग जाती है। तो यहां पर ये आपके पास ऑप्टिकल फाइबर के वायर्स होंगे इसमें, ठीक है, लाइक that. ये हमारे पास एक ऑप्टिकल फाइबर केबल है जो एडवांस्ड है। तो एक तरह से ये, आ, आपका वन नंबर हो गया, one, one layer, just a minute, it's a one, one number, this is two, this is three, this is four, five, six, seven और एट। पीछे जो हमने आपको आठ लेयर बताई थी वो आठों लेयर हमने आपको यहां पर दिखा दी, ठीक है। तो ये आपका फाइबर, ऑप्टिकल फाइबर केबल हो गया। Then next is a element, element of cable structures and its characteristics, and its and its characteristic. तो जनरली, अ, हम अभी हमने जैसे देखा ये हमारा केबल वे केबल बेसिकली स्ट्रक्चर था ऑप्टिकल फाइबर केबल का। तो जब भी हमें ऑप्टिकल फाइबर केबल को हमें इंस्टॉल करना है तो उससे पहले हमें इसकी जो करेक्टरिस्टिक उसका भी अध्ययन करना पड़ेगा। तो ऑप्टिकल फाइबर केबल में, अ, जो इसके डिफरेंट, अ, Characteristic है, ठीक है, जो भी गुण है इसके डिफरेंट पार्ट्स हैं, उनके क्या-क्या गुण हैं, वो सब हमें इसमें, अ, जानना होगा कि हमने ये जो सात आठ पार्ट यूज किए हैं, हर एक पार्ट का क्या इसका करेक्टरिस्टिक है, क्यों हम इसे यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जनरली क्या है, ऑप्टिकल फाइबर केबल को क्योंकि हमें डिफ-, अ, एक खुले वातावरण में हम इसे यूज करते हैं तो इसमें ज्यादा स्ट्रेन ना हो, इसकी सु-, सुरक्षा बनी रहे, इसकी वजह से ऑप्टिकल फाइबर केबल को हम जो है, अ, एक बफरिंग कोटिंग से हम इसे लगभग 250 माइक्रोन की हम इस पर बफरिंग कोटिंग लगा देते हैं, 250 माइक्रोन, ठीक है, एक बफरिंग कोटिंग लगा देते हैं। उस बफरिंग कोटिंग से क्या है, ये इस-, इसे सुरक्षा प्रदान करती है। तो सबसे पहला जो आता है इसमें करेक्टरिस्टिक में, that is called fibre, fibre buffering, fibre buffering, ठीक है। तो फाइबर बफरिंग जनरली, अ, फाइबर की जो ग्लास सरफेस है उसको रगड़ से बचाने के लिए हम फाइबर जो है उसमें बफरिंग कर देते हैं, ठीक है, एक लेयर लगा देते हैं जो एक प्राइमरी कोटिंग कहलाती है, और ये लगभग 250 माइक्रोन की होती है, 250 माइक्रोन, ठीक है। तो ये क्या है, ये ऑप्टिकल फाइबर को रगड़ से बचाने के लिए एक प्राइमरी कोटिंग होती है, प्राइमरी कोटिंग, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं प्राइमरी बफरिंग, ठीक है। तो ये हम इसको यूज करते हैं, जिसकी वजह से ये एक तो मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है और जो एनवायरमेंटल इफेक्ट होते हैं, जो, जो वातावरण के दुष्प्रभाव होते हैं, उनसे इसे बचाए रखती है। इसके बाद हम इसमें एक कोटिंग और कर देते हैं जिसे हम बोलते हैं सेकेंडरी कोटिंग, सेकेंडरी कोटिंग, ठीक है, सेकेंडरी कोटिंग, ठीक है। तो इसकी वजह से जो माइक्रो बेंडिंग लॉसेस हैं, जब फाइबर कभी बेंड होती है तो उन लॉसेस को इसके माध्यम से कम किया जा सकता है, ठीक है। तो जो आपकी, उम, जो, अ, बफरिंग, बफर जैकेट है वो तीन तरह की हो सकती है। एक tight buffer jacket, tight buffer jacket, तो ये टाइट बफर जैकेट जो तीन तरह की होती है, पहली टाइट बफर जैकेट है, इसे हार्ड प्लास्टिक से, generally it is made with the hard plastic, it is made with hard plastic, जैसे नाइलॉन है, नाइलॉन, ठीक है, या टेप जेल, ये डिफरेंट मटेरियल है जिनकी हेल्प से इसे बनाया जाता है, से इसे बनी होती है। तो ये आपकी, अ, प्राइमरी, अ, जो टाइट बफर जैकेट है, ठीक है, इसकी जो शेप है वो कुछ इस तरह से, अ, जैकेट बनेगी ये। तो ये आपकी जो है वो बफर, टाइट बफर जैकेट है, ठीक है। इसके बाद एक लूज बफर जैकेट होती है, सेकंड जो है दैट इज लूज बफर, जो हमने प्राइमरी बफर कोटिंग पढ़ी है, जो हमें इस, अ, ऑप्टिकल फाइबर केबल को सुरक्षा प्रदान करती है, प्राइमरी और सेकेंडरी दो तरह की होती है। तो इसमें लूज बफर जैकेट भी होती है, ये, ये हार्ड रहती है, स्मूथ होती है और फ्लेक्सिबल होती है, smooth and flexible, and it is flexible, it is a flexible, ठीक है। तो ये हमारे पास होती है आपकी, अ, सेकंड टाइप की, ये कुछ इस तरह से होगी, इस तरह से, ठीक है। तो ये, ये आपकी ये सेकेंडरी की कोटिंग हो गई, ये वाली अंदर वाली, ये आपकी बाहर जो दिख रही थी वो हमारे पास क्या थी, ये आपकी प्राइमरी कोटिंग थी, टाइट जैकेट थी। उसके बाद हमने लूज जैकेट बनाई। उसके बाद हम नेक्स्ट जो हमारी आती है इसमें थर्ड टाइप की, तीन तरह की बफरिंग होती है हमारी, और तीसरी जो आती है that is called filled loose buffer jacket. Third C, third type is filled loose buffer jacket, buffer jacket. तो इसमें क्या है, तो इसमें जो आपकी लूज बफर फा-, फाइबर, बफर में जो फाइबर है उसमें ट्यूब के बीच में एक खाली जगह आ जाती है, जिसे मॉइस्चर रेजिस्टेंट कंपाउंड द्वारा हम भर सकते हैं, ठीक है। इसे मॉइस्चर रेजिस्टेंट कंपाउंड, ठीक है। तो इस, ये किस तरह की होगी कि हमने एक, अ, लेयर ली, ये पहली वाली जो हमारी लेयर है ये तो आपकी क्या है, ये टाइट वाली ब-, प्राइमरी जैकेट है। उसके बाद एक सेकंड बनाई थी हमने जो लूज थी, और इसके अंदर हमने कहीं पर ये मटेरियल भर दिया, फिल कर दिया है, ठीक है। ये हमने मॉइस्चर रेजिस्टेंट यानी पानी की रोकथाम के लिए जो जेल भर दिया था ना, उसी तरह से हम इसमें, अ, एक खाली जगह है उसमें ये हम भर देते हैं, ठीक है। तो ये आपकी इस तरह की, अ, इसकी, उम, लेयर होती है।
उसके बाद हम बात करते हैं, ये तो हमारा ऑप्टिकल फाइबर का जो फाइबर बफरिंग थी वो हो गई। सेकंड जो है वो ऑप्टिकल फाइबर की स्ट्रक्चर एंड स्ट्रेंथनिंग प्रोवाइड करते हैं। तो ऑप्टिकल स्ट्रेंथनिंग प्रोवाइड करने के लिए हमसे इसमें सबसे पहले केबल जैकेट है, जैकेट का यूज करते हैं, ठीक है। अब जैकेट भी कई तरह की हो सकती है। केबल जैकेट को आप क्या है, जैकेट किस लिए, जो बाहरी वातावरण है उस बाहरी वातावरण से फाइबर को बचाने के लिए हम जैकेट जो है वो सुरक्षा प्रदान करता है, ठीक है। और इसे बनाने के लिए जनरली जो जैकेट है, अगला जो इसमें है दैट इज जैकेट. बफरिंग के बाद जो जैकेट यूज कर रहे हैं, तो जैकेट, जैकेट को जब हम यूज करते हैं तो जैकेट किस किस से बनी हो सकती है, पॉलीएथिलीन से। अभी आपने देखा होगा सबसे पहली लेयर हमने पॉलीएथिलीन दिखाई थी, पॉलीएथिलीन। तो पॉलीएथिलीन पीई जिसे बोलते हैं, पॉलीएथिलीन इससे बनी हो सकती है, ठीक है। पॉलीविनाइल क्लोराइड से बना सकते हैं, पीवीसी से, पॉलीविनाइल, पॉलीविनाइल क्लोराइड जिसे हम पीवीसी बोलते हैं, पीवीसी से बनी हो सकती है। और पॉलीविनाइलडीन तीसरा जो मटेरियल हो सकता है, पॉलीविनाइल विलाइडीन फ्लोर O R I D fluoride, इसे हम बोलते हैं पीवीडीएफ, इसे भी बना सकते हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ low smoke zero halogen, low smoke zero halogen, ठीक है, इसको हम बोलते हैं लो स्मोक जीरो हेलोजन, इससे बना सकते हैं। तो ये डिफरेंट मटेरियल है जिसकी हेल्प से हम आ, केबल जैकेट को बना सकते हैं। तो केबल जैकेट को बनाने का जो पर्पज है वो क्या है, इसको एक सुरक्षा प्रदान करना, भारी वातावरण से सुरक्षा प्रदान करना। तो पीछे हमने जो जो ऑप्टिकल फाइबर केबल बनाई थी जिसमें आठ लेयर दिखाई थी, उसमें सबसे पहली जो लेयर थी वो आपकी जैकेट थी, ठीक है, जो पॉलीएथिलीन से बनी थी, पॉलीएथिलीन की लेयर थी। ये जैकेट है जो आपको भारी वातावरण से आपकी केबल को सुरक्षा प्रदान करती है, ठीक है। इसके बाद आता है इसमें रिपकॉर्ड्स। ये हम डिफरेंट स्ट्रक्चर पढ़ रहे हैं इसके कि इसमें क्या-क्या होते हैं और उनको किस लिए यूज करते हैं। पहले हमने बफरिंग पढ़ी, अब हम फिर हमने जैकेट पढ़ा, अब हम रिपकॉर्ड्स देख रहे हैं। तो केबल की जो बाहरी लेयर है उस बाहरी लेवल को हटाने के लिए रिपकॉर्ड का यूज करते हैं। It is use to remove external layer of the optical fibre cable. It is used to remove external layer of cable. बाहरी केबल की परत को हटाने के लिए हम रिपकॉर्ड का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो उससे उस, वो रिपकॉर्ड कहलाता है।
उसके बाद आता है आपका प्रोटेक्शन अगेंस्ट क्रशिंग और rodent penetration. Next is protection, protection against, against crushing, crushing और रोडेंट पेनिट्रेशन, रोडेंट पेनिट्रेशन यानी बाहरी जो भी उस पर दबाव पड़ता है या कोई ऐसी मशीन जो छेद करने वाली मशीन है उससे बचाने के लिए, यानी कोई बाहरी, अ, कोई क्रशिंग आ जाए, यानी कोई ऐसा दबाव आ जाए केबल पर या कोई ऐसी मशीन आ जाए जिससे इसमें छेद हो जाए, तो उस के, केबल को बचाने के लिए उसमें मेटलिक आर्मर किया जाता है। धातु की हमने कहा था पट्टी लगा दी जाती है, उसे बोलते हैं metallic armour. It is called metallic armour. किस, किस, किस लिए लगाते हैं मेटलिक आर्मर? मेटलिक आर्मर, ठीक है, जिसे धातु की पट्टी, जिसे एक्सटर्नल प्रेशर से, एक्सटर्नल प्रेशर, कोई भारी प्रेशर आ जाए ऐसा, क्योंकि जब आपकी जो केबल है वो जमीन के अंदर डली हुई है, मान लो जमीन के ऊपर से कोई ऐसा भारी वाहन जा रहा है जिसका दबाव बहुत ज्यादा है, वो उस पर ना पड़े, इसके अलावा कोई ऐसी चीज है जिसमें कि कोई छेद करने वाली चीज है तो उसकी वजह से उसमें आ जाए, तो उसमें हम मेटलिक आर्मर, धातु की पट्टी लगा देते हैं। जैकेट के नीचे एक लेयर होती है जो इसे एक, अ, जो एक इसे, अ, मजबूती प्रदान करती है, ठीक है, तो इसे हम बोलते हैं, अ, प्रोटेक्शन अगेंस्ट क्रशिंग, ठीक है। तो जो धातु की पट्टी हमने देखी थी, एक लेयर धातु की पट्टी की थी, तो वो धातु की पट्टी की जो लेयर है वो आपकी इसीलिए होती है। तो ये कैसे होती है, आपकी एक जैकेट होती है, जो जैकेट है, अ, सपोज ये जैकेट है, इस जैकेट के अंदर दूसरी जो लेयर होती है वो आपकी प्रोटेक्शन अगेंस्ट क्रशिंग होती है, मतलब आपकी धातु की पट्टी की होती है। यहां पर ये आपकी जो लेयर है इसमें धातु की पट्टी लगी होंगी इस तरह की, ठीक है, एक नेट सी जाली नुमा बनी होती है। अगर आपने कभी केबल डिश टीवी की केबल देखी हो तो उस डिश टीवी की केबल के अंदर भी एक नेट नुमा जाली लगी रहती है, कभी उसको देखें तो वो आपको पता लग जाएगी। तो ये जनरली केवलर मटेरियल से बनाई जाती है, केवलर, ठीक है, इसे केवलर बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद आपकी ये आउटर जैकेट हो गई, देन इनर जैकेट होती है। इसके बाद यहां पर क्या होगा, इनर जैकेट होगी, और इनर जैकेट के बाद फिर आपकी कोर होगी। तो इस तरह से आपकी, आ, और ये इनर जैकेट, ये आउटर जैकेट, आउटर जैकेट, ये इनर जैकेट हो गया, ठीक है, और ये फाइबर कोर, और फाइबर के बाद एक आपकी क्लैडिंग भी आती है, ठीक है। इसके बाद कहीं आपकी कोर होगी, ये क्लैडिंग है, ये कोर है आपकी, ठीक है, ये क्लैडिंग है। तो इस तरह से आपकी, आ, जो है वो, आ, इसका प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है, यानी क्रशिंग के लिए हम इसमें धातु की पट्टी लगी हुई देखी होगी आपने। अगला जो इसमें प्रोटेक्शन अगेंस्ट वाटर देखा था हमने, एक लेयर प्रोटेक्शन अगेंस्ट वाटर थी, नेक्स्ट लेयर थी प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन अगेंस्ट वाटर। ये हम डिफरेंट स्ट्रक्चर का अध्ययन कर रहे हैं और स्ट्रक्चर में जो हमने लेयर पढ़ी थी उन सबका क्या-क्या क्वालिटी क्यों हमने यूज करी थी वो हम देख रहे हैं। तो पानी जो प्रोटेक्शन अगेंस्ट वाटर और मॉइस्चर के लिए हमने देखा था, पानी और नमी से बचाने के लिए हम इसमें जेल का प्रयोग करते हैं। हम क्या करते हैं, इसमें जेल का प्रयोग करते हैं, ठीक है, या जेल कर सकते हैं, या आप इसमें एब्जॉर्बेंट टेप, यानी एक ऐसा टेप जो पानी को एब्जॉर्ब कर ले, एब्जॉर्बेंट टेप, एब्जॉर्बेंट टेप या पाउडर यूज कर सकते हैं। ये हम चीजें इसमें जो यूज करते हैं जो इसे पानी से बचाती है। तो जो आपके कोर के बाद जो बीच में एक हमने कैविटी रखी थी, उस कैविटी में हम एक जेल भरते थे, उसका कारण ये था कि वो केबल को पानी से और नमी से बचा के रखता है, ठीक है। इसके बाद जो आता है last but not least, that is, uh, ribbon fibre cable. Ribbon fibre cable, ribbon fibre cable generally जैसा कि हमें पता लग रहा है ये फीता नुमा केबल होती है। इसमें जो केबल है वो फीता के नुमा डाली जाती है, रिबन की फॉर्म में डाली जाती है। तो रिबन्स की बारह पट्टियाँ हम इसमें यूज करते हैं, रिबन्स ट्वेल्व पट्टी, ट्वेल्व पट्टियाँ हम इसमें यूज करते हैं रिबन की। उसके ऊपर हम सुरक्षा परत चढ़ाते हैं। यानी पहले हमने क्या किया, सपोज अगर आपको ऑप्टिकल फाइबर बनाना तो हमने पहले बारह पट्टी इसकी इस तरह से यूज कर ली, यानी पट्टी नुमा होती है। पहले आप देखें तो सर्कुलर फॉर्म में आपके, आ, केबल थी, आ, उसमें कोर जो थी सर्कुलर केबल थी। इसमें जो कोर है आपकी, जो केबल है वो पट्टी नुमा लगी रहती है और उसके ऊपर फिर आप सारी लेयर लगाते हैं इस तरह से। सारी जो लेयर है वो इसके ऊपर होंगी, केबल के ऊपर जो भी आपने लेयर लगाएँगे। तो ये जो आप देख रहे हैं अंदर इसमें ये पट्टी नुमा, जो है ये आपकी ग्लास कोर है, ग्लास कोर जो रिबन के आकार की होती है, ठीक है। रिबन जो है वो एंड्रूड पॉलीमर सबस्ट्रेट बना होता है, एक एडहेसिव ब्लैक माइलर टेप द्वारा बनाया जाता है, ठीक है। और रिबन फाइबर की जो तो हैंडलिंग, स्प्लाइसिंग और कनेक्शन आसान होता है। दैट मीन्स, uh, हैंडलिंग, एक तो इसको हैंडल करना जो रिबर, रिबन केबल है, हैंडलिंग, स्प्लाइसिंग, यानी स्प्लाइसिंग का मतलब इसको ज्वाइंट करना, परमानेंट ज्वाइंट लगाना, और कनेक्शन, ये तीनों चीजें इसमें आसान होती हैं। ठीक है, तो रिबन केबल भी होता है और जनरली ये मल्टी मोड फाइबर के लिए यूज किया जाता है। This is use for MMF, multi mode fibre के लिए इनका सबसे ज्यादा प्रयोग किया जाता है। So this is all about the, uh, losses in optical fibre cable. Then what is optical fibre cable. अभी तक हम पीछे जितना भी हमने पढ़ा था ऑप्टिकल फाइबर को पढ़ा था, आज हमने ऑप्टिकल फाइबर केबल का अध्ययन किया कि ऑप्टिकल फाइबर में हम क्या-क्या चीज ऐड कर देंगे जिससे वो एक केबल का रूप ले लेगी, तो वो कहलाएगी optical fibre cable. So this is all about the today session. So thanks दोस्तों, अगर आपने चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बने बेल आइकन्स को क्लिक कर लीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट्स और नोटिफिकेशंस प्राप्त होते रहें। धन्यवाद।